और फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel AMU class के कला मैराथन रात के आठ बजे के आज के इस श्रृंखला में। तो मित्रों, आज के टॉपिक में हम आपको देने वाले हैं बंगाल शैली से रिलेटेड कुछ बेहतरीन प्रश्नोत्तर। तो अगर पसंद आए तो कमेंट्स, लाइक, शेयर करते रहिएगा और चैनल पर पहली मरतबा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। और फेसबुक पेज पे जाके, जो फेसबुक आईडी आप लोग चलाते हैं उस फेसबुक पेज पे जाके AMU classes art search करके फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे एक शॉर्ट वीडियो डेली आपकी डाली जाती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले प्रश्न के आपके स्क्रीन पे है, पूछ रहा है बंगाल शैली का उदय हुआ था शांति निकेतन से, कोलकाता से, बीरभूमि से या नदिया से। ठीक है, बंगाल शैली का जो उदय हुआ वो किससे बंगाल शैली का उदय इसमें से माना जाता है? तो मित्रों, बंगाल शैली का जो उदय है वो माना जाता है आपका कोलकाता से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है, Government college of art and craft Kolkata की संबद्धता किस विश्वविद्यालय से है? संबद्धता, ठीक है, आपको पता ही है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटियां हैं जो कि डिग्री कॉलेज को संबद्धता देती हैं, जैसे डीडीयू है गोरखपुर का, वो अपना देता है अलग अलग विद्यालय को। <clears throat> Meerut university है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी है, ठीक है, ये सब उसी तरह से government college of art Kolkata जो है उसकी संबद्धता किस विश्वविद्यालय से ये पूछ रहा है। कोलकाता विश्वविद्यालय या रविंद्र विश्व भारती विश्वविद्यालय बीरभूमि, उत्तरी बंगाल विश्वविद्यालय कोलकाता या प्रेसिडेंट कॉलेज कोलकाता से। तो मित्रों, इसकी संबद्धता जो है government college of art Kolkata की, वो कोलकाता विश्वविद्यालय से है। किससे है? कोलकाता यूनिवर्सिटी से। अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है, वास शैली के जनक थे। वास शैली के जनक इसमें से कौन है? अवनींद्रनाथ टैगोर, गगनेंद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बसु या ई बी हैबल। तो वास शैली के जनक के रूप में हम जिस कलाकार को जानते हैं मित्रों, हमारा वो कलाकार है अवनींद्रनाथ टैगोर, यानी अवनी बाबू को वास शैली का जनक माना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या पूछ रहा है। <clears throat> प्रश्न का कहना है अवनींद्रनाथ टैगोर के विषय में कौन सा कथन गलत है? अवनींद्रनाथ टैगोर के विषय में एक कथन है जो गलत है, ठीक है। अंतिम यात्रा चित्र बनाया था, बिल्कुल ये सही बात है, अंतिम यात्रा उन्होंने चित्र बनाया था, लास्ट जर्नी जिसको बोलते हैं इंग्लिश में। अगला कह रहा है कलकत्ता स्कूल में शिक्षित थे यानी पढ़े थे, पूछ रहा है। स्वदेशी आंदोलन में विशेष रुचि नहीं ली, इनके शिष्यों में वास शैली का प्रचार पूरे भारत में किया। तो अंतिम यात्रा उन्होंने बनाया, इनके शिष्यों ने वास शैली का प्रचार पूरे भारत में किया, जिनको इन्होंने पढ़ाया उन्होंने प्रचार जहाँ जहाँ बनाया किया। कोलकाता स्कूल में शिक्षित थे, बिल्कुल ये भी सही है। जो राइट आंसर इसका होगा यानी गलत कथन जो होगा वो आपका है मित्रों सी, वह स्वदेशी आंदोलन में विशेष रुचि नहीं ली, ये गलत है। विशेष रुचि, स्वदेशी आंदोलन में विशेष रुचि नहीं ली, ये बात गलत है, ठीक है। अगला देखिए, अवनींद्रनाथ टैगोर ने कच्छ और देवयानी चित्र का निर्माण किया, ठीक है। कई जगह देखिएगा मतलब टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है, तो उसको अगर मिस्टेक हो जाता है उसको आप तो पढ़े ही हैं, क्लियर करते हुए चलिएगा। तो कच्छ और देवयानी जो चित्र है उसका निर्माण अवनींद्रनाथ टैगोर ने किया था। बंगाली स्कूल, विचित्र क्लब, कला भवन या Indian society of oriental art, कहाँ किया? बंगाल स्कूल में किया, कहाँ किया, मतलब इन चारों में से कहाँ किया? तो उन्होंने मित्रों बंगाल स्कूल में किया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ये प्रश्न ध्यान दीजिएगा। प्रश्न का कहना है अवनींद्रनाथ टैगोर ने, अवनींद्रनाथ टैगोर का प्रसिद्ध चित्र जर्नी, ठीक है, इंड, जर्नी इंड मतलब अंतिम यात्रा, ठीक है, का विषय में जो है असत्य कहा गया है। मतलब अवनींद्रनाथ टैगोर ने जो अंतिम यात्रा यानी जर्नी इंड अंतिम यात्रा जो है के विषय में एक बात असत्य है, क्या है वो? पहला, चित्र में प्रतीकात्मक भाव का संयोजन हुआ है, ये बात गलत है। रविंद्रनाथ नाथ की मृत्यु के बाद बनाया गया था ये चित्र, ये बात जो है गलत है। चित्रवास पद्धति में बना है, ये बात गलत है। या अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपनी बेटी की स्मृति में बनाया था, ये बात गलत है, ठीक है। तो अंतिम यात्रा यानी जर्नी इंड जो है चित्र अवनींद्रनाथ का बनाया, उसके विषय में कौन सी बातें असत्य हैं? तो मित्रों इसमें से जो असत्य बात है वो है रविंद्रनाथ टैगोर ने इस चित्र को, ठीक है, अपनी बेटी की स्मृति में नहीं बनाया था। बाकी सभी बातें ऊपर की सही हैं। अगला देखिए, प्रश्न का कहना है गलत विकल्प का चयन करें। ठीक है, रॉबर्ट्स जल रंग, मॉर्निंग पेस्टल रंग में, भारत माता वास में, कच्छ और देवयानी पेस्टल में। मतलब कह रहा है कि एक तरफ जो है, एक तरफ दे रखा है चित्र और दूसरे तरफ दे रखा है बनने का टेक्निक, मतलब किस पद्धति में बनाया गया है, मतलब जल रंग में, पेस्टल, वास, पेस्टल और चित्र का नाम भी दिया। लेकिन पूछ रहा है इसमें से एक ऐसा चित्र है जो कि बिल्कुल गलत है। चित्र गलत नहीं है, चित्र की जो तकनीक है, जिस तकनीक में, ठीक है, तकनीक में जिस बना है वो गलत है, बस कहने का मतलब ये है। तो वो कौन सा चित्र है इसमें से? तो मित्रों वो आपका चित्र जो है वो है आपका डी, कच्छ और देवयानी जो है वो पेस्टल में नहीं बना हुआ है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, गणेश जननी चित्र का निर्माण किसने किया? गणेश जननी इस चित्र का निर्माण किसने किया? तो आप देख रहे हैं टॉप प्रश्नों की श्रृंखला, टॉप थर्टी प्रश्नों की श्रृंखला। आज का टॉपिक है हमारे बंगाल शैली से रिलेटेड कुछ प्रश्न, जिसके आठवें प्रश्न पे आप मौजूद हैं। और आठवें प्रश्न का जो सही जवाब है वो होगा आपका बी, अवनींद्रनाथ टैगोर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न कह रहा है कि नंदलाल बसु का जन्म हुआ, मूल रूप से नंदलाल बसु का जन्म कहाँ हुआ था? बंगाल शैली के कलाकार बिहार में, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक या असम। ठीक है, तो लाइक और शेयर करते रहिए फटाफट। और कमेंट्स था, दो तीन लोगों का कमेंट्स था कि सर क्या फॉलो करने के लिए आप कहते हैं, तो मैं ये कहता हूँ आप लोग से कि फेसबुक अगर आप चलाते हैं, फेसबुक आजकल तो फेसबुक के बारे में पता ही आप लोग, आप फ्रेंड रिक्वेस्ट लोग भेजते हैं एक दूसरे को, तो फेसबुक पे मेरा एक बना हुआ है आईडी AMU classes art के नाम से, उस पे जाके आपको फॉलो करना है। उसमें मैं वीडियो देता हूँ आपके लिए कला के कुछ छोटे एक मिनट डेढ़ मिनट के, ठीक है, वही कहता हूँ आपको फॉलो करने के लिए। तो मित्रों इसका सही जवाब होगा मूल रूप से जो है वो बिहार में जन्मे थे, ठीक है, यानी बिहार के रहने वाले थे मूल रूप से। चलिए अगला देखिए, प्रश्न का कहना है नंदलाल बोस का प्रसिद्ध चित्र बापूजी, नंदलाल बोस जी का प्रसिद्ध चित्र है बापूजी, किस माध्यम में बनाया है उन्होंने? जल रंग में, वास में, लीनो में या वुडकट में? ठीक है, बापूजी का चित्र उनका आपने देखा भी होगा, रीता प्रताप के बुक में भी शायद दिया हुआ है। <clears throat> तो बापूजी को जिस माध्यम में बोस साहब ने बनाया है वो है आपका लीनोकट। कौन सा माध्यम है? लीनोकट माध्यम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए। प्रश्न का कहना है, मुख्य रूप से संथाल महिलाओं को किस कलाकार ने चित्रित किया था? संथाल महिलाओं को, ठीक है, संथाल महिलाएं हैं ना कि संथाल परिवार है, ध्यान दीजिएगा, परिवार और महिलाएं दोनों में अंतर है। तो यहाँ संथाल महिलाएं कह रहा है ना कि परिवार कह रहा है, या तो अचानक से धड़ाक से कोई और आंसर आप दे देंगे, क्योंकि विकल्प में उन कलाकार का भी नाम है, रामकिंकर बैज, यामिनी रंजन राय, नंदलाल बसु या असित कुमार हल्दर। तो संथाल महिलाएं उसको बनाया है आपके नंदलाल बोस साहब ने, और संथाल परिवार शब्द अगर जुड़ जाए तो फिर उसको कहेंगे रामकिंकर बैज साहब ने बनाया है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन का, नंदलाल बोस का निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंध नहीं है? कौन से क्षेत्र से संबंध नहीं था कलाकार नंदलाल बोस का? वृक्षारोपण, स्वर्ण कलश, मदर फीडिंग हेड चाइल्ड, कुड़ाल और अशोक। इसमें से कौन से क्षेत्र से नंदलाल बोस का कोई भी रिलेशन, कोई भी संबंध नहीं था? तो मित्रों वो था आपका कुणाल और अशोक। ठीक है, उनका ये नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस गुफा की प्रतिलिपि असित कुमार हल्दर ने बनाई? किस गुफा की प्रतिलिपि हल्दर साहब के द्वारा बनाई गई थी? अजंता की, जोगी महारा, बाघ या बादामी? ठीक है, असित कुमार हल्दर की बात कर रहा है। असित कुमार हल्दर के द्वारा इसमें से कौन से गुफा की प्रतिलिपि नहीं, ध्यान दीजिएगा, नहीं की बात कर रहा है, नहीं बनाई। तो असित कुमार हल्दर ने जो है वो बादामी गुफा के प्रतिलिपि को नहीं बनाया था। बादामी गुफा के प्रतिलिपि को उन्होंने नहीं बनाया था, अजंता, जोगीमारा इसका बनाया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रश्न हमारा कह रहा है, किस चित्रकार ने अपने जीवन काल में वैष्णव धर्म से संबंधित अधिकतर चित्रों का निर्माण किया? ठीक है, वैष्णव धर्म से संबंधित ज्यादातर चित्रों को बनाया शैलेंद्रनाथ डे ने, क्षितींद्रनाथ मजूमदार, रामगोपाल विजयवर्गीय या अवनींद्रनाथ टैगोर। तो बंगाल शैली से रिलेटेड प्रश्नों की आज की कुछ श्रृंखला है और उम्मीद पूरी है कि आज भी आपको बेहद पसंद आएगी वीडियो। तो प्यार मोहब्बत ऐसे ही बनाए रखिएगा और फेसबुक पे जरूर जुड़ जाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जो नए लोग रहे हैं वो भी शेयर करें, फेसबुक पे जुड़ें। इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो होगा आपका क्षितींद्रनाथ मजूमदार। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि देवी प्रसाद राय चौधरी की कृति नहीं है। ध्यान से देखिएगा प्रश्नों को, जहां नहीं है शब्द आ रहा है वो ध्यान देना है। तो देवी प्रसाद चौधरी राय चौधरी ने श्रम का विजय नहीं बनाया, या दांडी यात्रा, विक्टिम्स ऑफ हंगर या सुजाता। इसमें से कौन सा देवी प्रसाद राय चौधरी जो कि एक मूर्तिकार के रूप में प्रसिद्ध कलाकार थे, जाने जाते थे, उनके द्वारा बनाया हुआ मूर्तिशिल्प इसमें से नहीं है। तो मित्रों उन्होंने जो है सुजाता नहीं बनाया है। क्या नहीं बनाया है? सॉरी देखिएगा एक मिनट, चलिए अब देखिए, उन्होंने सुजाता नहीं बनाया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए हमारे स्क्रीन का क्या कह रहा है, ध्रुव की तपस्या चित्र किसका है? चित्र का नाम है ध्रुव की तपस्या। चित्रकार का नाम आपसे पूछ रहा है कि शैलेंद्रनाथ डे ने बनाया या फिर क्षितींद्रनाथ मजूमदार ने, रामगोपाल विजयवर्गीय ने या अवनींद्रनाथ टैगोर ने। तो मित्रों इस चित्र को बनाने वाले चित्रकार हैं क्षितींद्रनाथ मजूमदार। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, भारतीय चित्रकला पद्धति पुस्तक किसने लिखी? पुस्तक का नाम है भारतीय चित्रकला पद्धति। इस पुस्तक के राइटर शैलेंद्रनाथ डे हैं या फिर क्षितींद्रनाथ मजूमदार, रामगोपाल विजयवर्गीय या अवनींद्रनाथ टैगोर। तो ड्रॉप करते रहिए अपने प्रश्नों के उत्तरों को और दीजिए आज का भी बेस्ट। देखते हैं कितना बेस्ट है आपका अपनी तैयारी। और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब जो है मित्रों वो होगा आपका शैलेंद्रनाथ डे का।
अगला प्रश्न है, भारतीय कुमारियों की श्रृंखला क्या है? भारतीय कुमारियों की श्रृंखला किस चित्रकार ने तैयार की है? तो अगर आपने रीता प्रताप की बुक जो है अगर पढ़ी होगी तो उसमें पूरे ब्लैक कलर में, ब्लैक कलर में हाईलाइटेड करके ये बात उसमें लिखी हुई है कि भारतीय कुमारियों की श्रृंखला किस चित्रकार ने तैयार की थी। मनीषी डे, के वेंकटप्पा, सुधीर रंजन खस्तगीर या ललित मोहन सेन, किसने? तो जब उसे देखेंगे तो उसमें आपको ब्लैक कलर में पेज पे दिखाई देगा लिखा हुआ हाईलाइटेड कि मनीषी डे ने उसे बनाया है। किसने? मनीषी डे ने। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है हमारा, आदिवासी नृत्य कृति है किसकी? आदिवासी नृत्य जो कृति है वो मनीषी डे की है या फिर के वेंकटप्पा की, सुधीर रंजन खस्तगीर की या फिर ललित मोहन सेन। आदिवासी नृत्य। टॉप थर्टी प्रश्नों की श्रृंखला में आप जो है उन्नीसवें प्रश्न पे हैं। फेसबुक को फॉलो करना मत भूलिएगा, वहाँ पे आपको एक शॉर्ट वीडियो एक से डेढ़ मिनट का होता है, लेकिन जानकारी उसमें अच्छी मिलती है। सभी लोग उसमें जुड़े हैं, नीलम सिंह जी जुड़ी हैं, अभिषेक चौहान जी जुड़े हैं, और भी सारे अर्चना पांडे जी जुड़ी हैं, और भी मिल वर्ग जुड़े हैं, अच्छे खासे लोग उसमें जुड़े हुए हैं। ठीक है, और लोगों को भी जोड़िए। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा आपका सुधीर रंजन खस्तगीर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट प्रश्न आपका पूछ रहा है, लोक जीवन का चित्रकार किसे कहा जाता है? लोक जीवन का चित्रकार किसे कहा जाता है? मनीषी डे को, के वेंकटप्पा को, सुधीर रंजन खस्तगीर को या ललित मोहन सेन को? लोक जीवन का चित्रकार किसे कहा गया? तो सुधीर रंजन खस्तगीर को कहा गया। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला प्रश्न देखिए। प्रश्न का कहना है, ललित मोहन सेन किस कला विद्यालय से शिक्षा प्राप्त की थी? यानी ललित कलाकार ललित मोहन सेन ने कौन से कला विद्यालय से अपने एजुकेशन ली थी कला की? ठीक है, लखनऊ विश्व लखनऊ कला विद्यालय से ली थी उन्होंने, या फिर दिल्ली, कोलकाता या फिर मुंबई, कहाँ से ली थी उन्होंने? ठीक है, तो मित्रों उन्होंने जो है लखनऊ विद्यालय कला विद्यालय से अपनी कला की शिक्षा ग्रहण की थी। अगला प्रश्न देखिए।
कौन सा कलाकार मुगल और राजपूत चित्र पद्धति में हस्तसिद्ध था? क्या है? मुगल और राजपूत चित्र पद्धति में हस्तसिद्ध था। देवी प्रसाद राय चौधरी थे वो, या शारदा चरण उकील, अब्दुल रहमान चुगताई या समरेंद्र नाथ गुप्त। ठीक है, एक चीज़ बता देना चाहता हूँ आपको, यहाँ पे जब आप विकल्प आया है तो आ, इसका राइट आंसर जो होगा पहले उस पर फोकस करते हैं फिर बताते हैं। तो पहले तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा अब्दुल रहमान चुगताई साहब। ठीक है, और आपको याद होगा एक दिन मैंने आपको पढ़ाया था कि वर्णमाला अक्षरों का प्रयोग गुलाम मोहम्मद शेख ने किया और वर्णमाला को कैलोग्राफी कहते हैं, जो कि मेरा मिस्टेक था, वो कैलोग्राफी नहीं कहते, कैलोग्राफी कुछ और है। तो कैलोग्राफी को इन्होंने ही किया था, कैलीग्राफी। ठीक है, कैलीग्राफी पद्धति में जो कार्य किया था अब्दुल रहमान जुगताई साहब ने ही किया था, इसलिए मैंने सोचा कि ये बात आ गई है तो सामने आपको बता दी जाए। वर्णमाला कुछ और है जिसको गुलाम मोहम्मद शेख ने किया और अब्दुल रहमान चुगताई साहब ने जो है कैलीग्राफी में इस्तेमाल किया था अपने, ठीक है, कैलीग्राफी के लिए यही जाने जाते हैं। इस बात को बताना था तो आज आया है ऑप्शन में तो इसको बता दिया गया। फोकस रखिएगा ध्यान में, ठीक है, उस मिस्टेक को क्लियर जरूर कर लीजिएगा। ज़िंदगी में गलतियां होती हैं तो उसको एक्सेप्ट करना चाहिए और उसी से को अच्छे से करके आगे बढ़ना चाहिए, यही समझदारी है। और उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी उसी तरह से फेस करते होंगे। चलिए आगे का प्रश्न हमारा कह रहा है कि किस कलाकार को नेपाल सरकार ने शिक्षा विभाग के सलाहकार पद पर नियुक्त किया था। ठीक है, नेपाल की सरकार ने शिक्षा विभाग का सलाहकार नियुक्त किया था विनोद बिहारी मुखर्जी को, या फिर आपके नंदलाल बोस को, कनु देसाई या राम किंकर बैज। गलतियों को मान लेना और उससे सीख लेना, यही जो है इंसानियत है और यही तरीका है। उम्र चाहे कोई भी हो, पढ़ने में कोई शर्म नहीं, गलती को मानने में कोई शर्म नहीं, ये मेरा मानना है। आपका क्या मानना है वो आप ही जानते हैं। तो मित्रों, हमारे इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा आपका विनोद बिहारी मुखर्जी को नियुक्त किया गया था नेपाल सरकार के द्वारा सलाहकार के पद पे। और अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है आपसे, किस कलाकार ने रूपलेखा पत्रिका का प्रकाशन आरंभ किया था? पत्रिका का नाम है रूपलेखा पत्रिका और आरंभ करने वाले कलाकार देवी प्रसाद राय चौधरी हैं या शारदा चरण उकील, देखिएगा वकील हो गया है, उकील है, या अब्दुल रहमान जुगताई साहब या फिर समरेंद्र नाथ गुप्त। ठीक है, रूपलेखा लिखा है देखिएगा, तो रूप रूपलेखा को पत्रिका का प्रकाशन जो आरंभ किया था वो किया था आपके शारदा चरण उकील ने। किसने किया था? शारदा चरण उकील ने। अगला देखिए, प्रश्न है, रणबीर सिंह बिष्ट का जन्म कहाँ हुआ था? रणबीर सिंह बिष्ट का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? बिष्ट, आपको पता है बिष्ट टाइटल कहाँ के लोग लगाते हैं? उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या हरियाणा। तो आपके प्रेजेंट टाइम के माननीय मुख्यमंत्री जो हैं आदित्यनाथ योगी साहब, जो कि उनका आदित्यनाथ योगी कहा जाता है, लेकिन उनका भी नाम कुछ और है जिसमें उनके टाइटल में बिष्ट है। तो मित्रों, रणबीर सिंह जो बिष्ट थे उनका जन्म जो है उत्तराखंड में हुआ था। तो उत्तराखंड के लोग या फिर हिमाचल के लोग ये सब जो है बिष्ट टाइटल लिखा करते हैं, वहाँ के ठाकुर वगैरह जो होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, किस कलाकार को भारत का श्रेष्ठ पक्षी चित्रकार माना जाता है? तो ये तो आप सभी लोग जानते हैं और बिना कहे आप इसका आंसर फटाक से पुटअप कर देंगे, कहना नहीं है कि देवकी नंदन खत्री शर्मा। ठीक है, पूरा नाम है उनका देवकी नंदन शर्मा, पक्षियों के चितेरा, पक्षी चित्रकार के रूप में प्रसिद्ध। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है, गोरस की लूट चित्र किस कलाकार ने बनाया? ठीक है, इस चित्र को किस कलाकार के द्वारा बनाया गया है? सोमालाल शाह के द्वारा, योगेश्वर शुक्ल, रविशंकर रावल या शैलेंद्र नाथ डे। तो चलिए धीरे धीरे आप टॉप थर्टी प्रश्नों की, तीस प्रश्नों की श्रृंखला में धीरे धीरे काफ़ी नज़दीक पहुंच रहे हैं और फाइनल सबमिट से पहले अपने बेस्ट परफॉर्मेंस को कमेंट्स के माध्यम से पुटअप कर दीजिए। और इस प्रश्न का सही जवाब है योगेश्वर शुक्ल का बना हुआ है। ठीक है, उनका बनाया चित्र है ये। अगला प्रश्न देखिए हमारे स्क्रीन का क्या कह रहा है, उत्तर प्रदेश के विधानसभा भवन को किस चित्रकार ने चित्रित किया? ठीक है, यूपी का हमारा जो विधानसभा भवन है उसको चित्रित करने वाले चित्रकार रविशंकर रावल जगन्नाथ हैं। ठीक है, या फिर जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी। देखिएगा ये एक्स्ट्रा चला गया है टाइपिंग में, रविशंकर रावल सिर्फ, और दूसरा जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी यानी जे एम अहिवासी जो आप कहते हैं शॉर्ट में, राम गोपाल विजयवर्गीय या देवकी नंदन शर्मा। किसने उत्तर प्रदेश के विधानसभा को चित्रकार ने चित्रित किया था? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश के विधानसभा को चित्रित करने वाले चित्रकार थे जे एम अहिवासी, जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, कुमार नामक पत्रिका के प्रकाशन में सहयोग किस कलाकार ने किया था? एक कुमार नामक पत्रिका का संपादन हुआ और उस प्रकाशन में सहयोग के रूप में कौन थे? सोमालाल शाह, योगेश्वर शुक्ल, रविशंकर रावल या शैलेंद्र नाथ डे। तो कमेंट्स, लाइक, शेयर का सिलसिला जारी रखिए आज के सुपर टेस्ट सीरीज का। और हमारे इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो आपका हो जाएगा रविशंकर रावल। किसने सहयोग किया था कुमार नामक पत्रिका के प्रकाशन में? रविशंकर रावल। और आप जरा कमेंट्स करिए कि कुमार नामक पत्रिका किसकी देन है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न देखिए। प्रश्न संख्या तीस, टॉप थर्टी यानी टॉप तीस प्रश्नों की श्रृंखला का आखिरी प्रश्न आपसे पूछ रहा है, बंगाल शैली का कलाकार इनमें से नहीं है। नहीं है कौन बंगाल शैली का कलाकार? रूप कृष्ण, चरु राय, सुनैना देवी या पद्मिनी सिंह। इसमें से कौन है जो बंगाल शैली के कलाकार के रूप में नहीं जाने जाते हैं? तो बंगाल शैली के कलाकार के रूप में नहीं जाने जाने वाले जो कलाकार हैं इसमें वो है पद्मिनी सिंह। कौन है मित्रों? पद्मिनी सिंह। तो चलिए, उम्मीद है कि आज की बंगाल शैली के टॉपिक से उठाए गए कुछ प्रश्न आपको बेहद अच्छे लगे होंगे। तो ऐसे ही बने रहिए, एक दूसरे का प्यार मोहब्बत बनाए रखिए और अपने एजुकेशन को निखारिए ताकि आगे एक टीचर के रूप में आप कामयाब हो। और एक बात और बताना चाहता हूँ, सिंगल सब्जेक्ट से ड्राइंग एंड पेंटिंग से एक यूनिवर्सिटी से बात चल रही है, अगर वो अवेलेबल करा देता है तो मैं उसके बारे में आपको ज़रूर ग्रुप में डालूंगा, तो जिनको करना होगा वो मैसेज ज़रूर कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलते हैं। नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि।